नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सूरज वो जो दिन भर आसमां का साथ दे, चांद वो जो रात भर तारों का साथ दे, प्यार वो जो जिंदगी भर साथ दे और दोस्ती वो जो पल पल साथ दे। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस और बहुत सारी बधाई हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। आपका एक अच्छा दोस्त हमेशा आपसे बहुत ज्यादा लड़ता है, मगर आपकी आंखों में आंसू देखकर वो सारी दुनिया से लड़ जाता है। खुदा से मांगो तो नसीब मांगो, अकल नहीं, क्योंकि बड़े बड़े अकलमंद नसीब वालों के यहाँ गुलाम होते हैं। अगर कोई इंसान अपना जुर्म कबूल कर ले तो ये एक तरह का धर्म है। सब्र एक ऐसी सवारी है जो सवार को कभी गिरने नहीं देती। जब किसी चीज से खतरा महसूस करो तो उससे दूर मत भागो, उसका सामना करो, क्योंकि खतरा खौफ से बेहतर है। जब तुम्हारे दिल में किसी के लिए नफरत पैदा होने लगे तो फौरन उसकी अच्छाइयों को याद करो। अपनी जुबान की तेजी कभी उस मां पर मत आजमाना जिसने तुम्हें बोलना सिखाया। लोगों को उसी तरह माफ किया करो जिस तरह आप अपने रब से उम्मीद करते हो कि वो तुम्हें माफ कर देगा। बेशक अपने दोस्त के लिए अपनी जान कुर्बान कर दो, पर किसी चीज के लिए अपने दोस्त को कभी कुर्बान मत करना। कभी किसी को आजमाओ मत, क्योंकि इससे रिश्ते कमजोर हो जाते हैं। अगर तुम किसी को धोखा देने में कामयाब हो जाते हो तो ये मत समझो कि वो कितना बेवकूफ है, बल्कि ये सोचो कि उसको तुम पर एतबार कितना है। गुस्से में कभी कोई फैसला मत करो और जरूरत से ज्यादा खुशी मिलने पर किसी से कोई वायदा मत करो। दोनों ही हमेशा गलत होते हैं। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं बल्कि छोटे छोटे पत्थरों से ही ठोकर खाता है। जिसने किसी को अकेले में नसीहत दी उसने उसकी जिंदगी संवार दी, और जिसने सबके सामने किसी को नसीहत दी उसने उसकी जिंदगी बिगाड़ दी। इंसान की अच्छी नीयत पर उसे वो इनाम मिलता है जो उसे उसके अच्छे कामों पर भी नहीं मिलता। जो तुम्हें खुशी में याद आए समझो तुम उससे मोहब्बत करते हो, जो तुम्हें गम में याद आए समझ लो कि वो तुमसे मोहब्बत करता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली जो रंग है यानी कि लकी कलर वो लाल बन रहा है और जो लकी नंबर है वो नंबर नौ रहेगा।
आज ग्रहों की जो स्थितियाँ हैं वो कहती हैं कि घर के लिए बड़ी खरीदारी करते समय आर्थिक योजनाओं पर भी ध्यान देना ज़रूरी है। किसी भी काम के लिए अभी तक जमा की हुई पूंजी को ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि भविष्य में फिर से यही पूंजी जमा कर पाना आपके लिए थोड़ा कठिन साबित हो सकता है। इसीलिए जो है आपको सोच समझकर और इम्पॉर्टेंट चीज़ें ही खरीदनी चाहिए। अगर आप लोन लेने की सोच रहे हैं तो गोल्ड लोन लेने से परहेज़ कीजिएगा, गोल्ड का लोन मत लीजिएगा। हाँ, अगर आप ज़मीन जायदाद ज़मीन से रिलेटेड वगैरह कोई लोन लेना चाहते हैं घर वगैरह के लिए तो वो बढ़िया रहेगा, उसमें आप लोन ले सकते हैं। साथ में आज किसी निकट परिचित महिला के कारण आज आपको लाभ की स्थितियां मिल सकती हैं किसी प्रकार से। इस समय जो है उचित ग्रह स्थितियां बनी हुई हैं जो कि आपका रवैया पॉजिटिव बनाकर रखेंगे। साथ ही में आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी। इस समय का भरपूर आपको जो है अच्छे से उपयोग करना है। रिलेटिव्स और सगे संबंधियों के साथ आज जो रिश्ते हैं वो काफ़ी मजबूत दिख पाएंगे। भविष्य से रिलेटेड आप कोई इंपॉर्टेंट प्लानिंग्स कर सकते हैं। प्रॉपर्टी या फिर पैतृक संबंधी किसी कार्य में रुकावट आने से तनाव कई लोगों को हो सकता है। भाइयों के साथ संबंध कई लोगों के खराब होने की आशंका नजर आ रही है, ऐसे सितारे कहते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ठीक ही रहेंगे, कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है, इसलिए थोड़ी बहुत सावधानी सबको बरतनी है। आज संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सॉल्यूशन बड़ी आसानी से निकल सकता है। इसलिए बच्चों की प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए पेरेंट्स को सबसे पहले आगे आना चाहिए। आज की परिस्थिति और लोगों का बर्ताव, इन बातों का केवल आज निरीक्षण करते रहें। किसी भी बात पर आपको खुद होकर टिप्पणी देने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आपको ज़्यादा आगे नहीं आना है, आपको ज़्यादातर आज सुनना है। आपके निरीक्षण द्वारा आपको कई सारी सहजता से ना दिखने वाली बातों के बारे में आपको जानकारी मिल सकती है। इसका योग्य उपयोग आपको भविष्य में लोगों के प्रति क्या बर्ताव रखना है और परिस्थिति का किस तरह से सामना करना है ये पता चलेगा। यानी कि आज का दिन कुछ इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको कई चीज़ें सीखने को मिलेगी। आपके साथ जो है एक पर्सनल एक्सपीरियंस होगा जिसे आपको पता चलेगा कि किस व्यक्ति के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए, कौन अपना है, कौन पराया है, कौन आपके लिए बेटर सोचता है, ये आज आपको पता लग सकता है। या फिर यूँ कहें तो आपको कोई चोट लग सकती है, मानसिक चोट जिसे बोलते हैं कि अगर कोई धोखा कर दे तो आपको पता लग जाएगा कि मेरा कोई नहीं है। इस तरीके से कुछ आज हो सकता है। साथ ही में आज राजनीतिक और सामाजिक कामों के प्रति आपका रुझान जो है वो बढ़ता नजर आएगा। इसी के साथ ही राजनैतिक संपर्क भी बढ़ते चले जाएंगे जो कि आगे चलकर आपको शुभ अवसर प्रदान कर पाएंगे।
नए वाहन के खरीदने की जो है आज जो सितारे हैं वो बने हुए हैं, लेकिन हाँ किसी को उधार मत दीजिएगा, क्योंकि उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने में बहुत ही समस्याएँ हो सकती हैं। स्टूडेंट्स को अपनी पढ़ाई में और भी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। फ्रेंड्स के साथ घूमने फिरने, एंटरटेनमेंट में अपना समय ज़रा फिजूल मत कीजिएगा। पेरेंट्स को डांटना चाहिए बच्चों को, इससे आपको कई इंपॉर्टेंट काम रुक सकते हैं अगर आपने ऐसा ना किया तो। ज़रूरी खर्चे से भी सामने आएंगे, आपके ज़रूरी खर्चे हो सकते हैं कुछ दिनों में, इसलिए अपनी सेविंग्स को है बचा कर रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर में आज आपके सितारे कहते हैं कि व्यवसायिक कार्यों में आपकी सूझबूझ और गतिविधियां बहुत ही फायदेमंद साबित होंगी। कर्मचारियों के साथ चल रहा कोई पुराना विवाद आज खत्म होने से बहुत ही राहत मिल सकती है। और हाँ, काम दोबारा अपनी गति से शुरू हो जाएगा अगर रुका हुआ था कई लोगों का। ऑफिस में अपने टारगेट्स को पूरा करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, वो तो नेचुरल बात है, करनी पड़ेगी, तभी आप सक्सेस हासिल कर पाएंगे। जितने भी जिम्मेदारियां आप निभा सकते हैं उतना ही काम के बारे में कमिटमेंट दें। ये ना हो कि आप हाँ में हाँ मिलाते चलें और आपसे काम ही ना हो और टारगेट बीच में रह जाए। इसलिए उतना ही काम पकड़ें जितना आपका शरीर साथ देता है। आपकी कार्यशैली और योजना आपके व्यवसाय को और भी ज़्यादा गति प्रदान करेगी। अगर किसी के साथ बिजनेस में साझेदारी करने की बात चल रही है तो उस पर फ़ौरन अमल करें। ये साझेदारी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती है आने वाले दिनों में। नौकरी पेशा व्यक्ति जो हैं अपने ऑफिस के कार्य को बहुत ही ज़्यादा सावधानी से कीजिएगा आज के दिन। गवर्नमेंट जॉब्स करने की इच्छा रखने वालों को और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, क्योंकि आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो सकता है हाई स्केल पर। तो अगर आपको गवर्नमेंट जॉब सच में करनी है तो आपको उतनी ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, अभी आप पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं आगे लव लाइफ की ओर। तो लव लाइफ आज आपके बारे में कहती है कि किसी भी प्रॉब्लम्स के समाधान में जीवन साथी की सलाह ज़रूर ले लीजिएगा, आपको बहुत ही उचित समाधान मिल सकता है। और हाँ, आपसी संबंध भी मधुर बनते चले जाएंगे। आपकी सहायता से पार्टनर भावनात्मक रूप से सक्षम महसूस कर सकते हैं। आज आप एक दूसरे के साथ काफ़ी जो है सेफ महसूस करेंगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस अगर आपके कुछ लोगों की जो मानसिक स्थितियां हैं वो थोड़ा बिगड़ सकती हैं रिलेशनशिप से लेकर, जिनकी शादी नहीं हुई है, जो सिंगल्स हैं और रिलेशन में हैं, उनके लिए थोड़ी आज प्रॉब्लम हो सकती है, मानसिक टेंशन बढ़ सकती है।
साथ ही में आज पति पत्नी के आपसी संबंध बहुत ही सहयोगात्मक रहेंगे, एक दूसरे का हाथ बिटाएंगे हर काम में। प्रेम संबंधों में मर्यादा का ध्यान भी अवश्य रखिएगा, स्पेशली वो ज़रूरी है। अगर आप आपकी शादी नहीं हुई है तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में सोच विचार करना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ कहती है कि इस समय एलर्जी की वजह से गला खराब और खांसी जुकाम की शिकायत भी हो सकती है। आपको हमेशा कहती हूँ कि आयुर्वेदिक चीज़ों का इस्तेमाल करिए, यकीन मानिए उससे बहुत ही राहत मिलेगी। पानी के द्वारा कई लोगों को पेट में इन्फेक्शन हो सकती है, तो हो सके तो पानी को ठीक करवाइए। और हाँ, अगर हो सके तो गुनगुना पानी, गर्म पानी वगैरह उसको ठंडा करके भी पी सकते हैं, उससे जर्म्स मर जाते हैं, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मानसिक रूप से कमज़ोर होने की वजह से आप में से कुछ लोगों का जो उत्साह है आज उसमें गिरावट आ सकती है, यानी कि चुस्ती फुर्ती नहीं रहेगी, आप थोड़े ढीले ढीले और सुस्त पुस्त रहेंगे। तो आपको जो है थोड़ा आराम भी फरमाना चाहिए, नहीं तो जो इसका असर आपके काम पर पड़ता नजर आएगा। कई लोगों को गैस कब्ज के कारण आज सुस्ती हो सकती है और शारीरिक ऊर्जा में भी कमी देखी जा सकती है। हल्का फुल्का भोजन खाइए, खिचड़ी और फ्रूट्स का सहारा लें तो ही ज़्यादा आपके शरीर के लिए बेटर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो ये बात की हमने हेल्थ की, और अब हम अंत में बात कर लेते हैं आज के जो है विशेष उपाय के बारे में। तो आज विशेष उपाय आपके बारे में कहता है कि आज आपको जो है सबसे पहले किसी कन्या को जो है लाल चुनरी, लाल कपड़े या फिर कोई भी लाल रंग की चीज़ या फिर आप मेकअप भी दे सकते हैं, तो वो ज़रूर कीजिएगा, उसमें सिंदूर वगैरह शामिल ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही में अगर आप जो हैं आज अपने इष्ट देव को तिलक वगैरह लगाते हैं, स्पेशली चंदन और केसर का, तो बहुत ही उम्दा रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।